दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि श्री लंका में लोग रावण की व्याख्या किस तरीके से करते हैं, क्या मानते हैं रावण को। आज के समय में श्री लंका में 70% आबादी सिंहली लोगों की है जो कि बौद्ध धर्म को मानते हैं, और 20% आबादी तमिल हिंदुओं की है, शेष अन्य मुस्लिम और ईसाई आबादी है। बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा प्रभाव होने से आज की श्री लंका की पीढ़ी रावण के बारे में बहुत अधिक तो नहीं जानती, लेकिन श्री लंका में सभी ये ज़रूर जानते हैं कि रावण जो यहाँ का राजा था वो भारत से सीता माता का अपहरण करके श्री लंका लाया था। श्री लंका के त्रिनकोमली क्षेत्र में राम और रावण का युद्ध हुआ था। अशोक वाटिका, त्रिपुरम, रावण फॉल, सीता अग्नि प्रवेश स्थान और भी ऐसी जगह हैं। वहाँ के रामायण टूर के, के दौरान आपको ये जगह दिखाई जाती है, जो समय श्री लंका सरकार के पर्यटन विभाग देखभाल में ही रहता है। रावण महाज्ञानी, प्रकांड, ज्योतिष, आयुर्वेद का जानकार, अति बुद्धिमान और अभिमानी राजा था, ऐसा श्री लंका वासी मानते हैं। अशोक वाटिका जैसा हमने पढ़ा या रामानंद सागर के सीरियल में देखा कि फूलों की बगिया में सीता मैया विराजित हैं, दासियां सेवा में तत्पर हैं, ये सब हमने देखा था। लेकिन असल में जब अशोक वाटिका को आज के समय में आप देखेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वाटिका के नाम पर पहाड़ की ढलान पर एक समतल चट्टान है और वही अशोक वृक्ष है। पास ही पहाड़ी नदी बह रही है, जहां तापमान 10 से 12 डिग्री अक्टूबर नवंबर में तो रहता ही है। आसपास घनघोर जंगल है। कैसे सीता माता ने यहाँ इतने दिन बिताए होंगे, ये सोच करना आप भी डर जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी असल जानकारी श्री लंका में लंका की और रावण के बारे में लोग कितना क्या जानते हैं, सीता माँ कैसे वहाँ रहती थी, वो सभी हमने आपको बताया। सो, Video कैसी लगी आप हमें COMMENT सेक्शन में ना ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट Video में। Till then and always keep smiling. जय गुरु जी।